हेलो फ्रेंड्स, यदि आप प्रेग्नेंट है और आपका आठवां नौवां महीना चल रहा है और अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि मेरा जो Weight Gain हुआ है क्या वो सही हुआ है, मैंने जितना मेरा वज़न बढ़ना चाहिए था उतना बढ़ा है या नहीं बढ़ा है, क्या मुझे इससे कोई परेशानी आने वाली है, तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको प्रेगनेंसी में Weight Gain के बारे में समझाना चाहती हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर प्रेगनेंसी में आइडियली कितना Weight Gain करना चाहिए। तो जो स्टैंडर्ड Weight Gain होता है वो आपके बीएमआई के अकॉर्डिंग होता है, यानी कि आपका जो प्रेगनेंसी से पहले जो वज़न होता है उसके अकॉर्डिंगली हम आपको बताते हैं कि आपको पूरी प्रेगनेंसी में कितना Weight Gain करना चाहिए। यानी कि अगर आपका बीएमआई 18 से 25 के बीच में, जो कि नॉर्मल काउंट होता है 18 से 25, तो 11 किलो से 18 किलो तक आप वज़न पूरा गेन कर सकती हैं। अब यदि आपका वज़न काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि आपका बीएमआई 25 के ऊपर जा रहा है, आप ओबेसिटी की कैटेगरी में आते हैं, तो फिर हम आपको कम वज़न गेन करने की सलाह देते हैं, यानी कि आपको 7 से 11 किलो तक का वज़न गेन करने की सलाह दी जाती है। लेकिन यदि आपका वज़न कम है, काफ़ी कम है और आपका बीएमआई 18 से भी नीचे है, तो डेफिनेटली आपको ज़्यादा वज़न गेन करने के लिए बोला जाता है, यानी कि 18 से 20 किलो या 25 किलो तक का भी Weight Gain करने की सलाह दी जा सकती है। बट जनरली 18-20 किलो सफिशिएंट होता है। तो इस तरीके से जब भी Weight Gain की बात हम करेंगे तो हम पहले आपका प्री प्रेगनेंसी वेट जानना चाहेंगे, वहीं से हम लोग कंपेयर करेंगे कि आपका प्री प्रेगनेंसी वेट कितना था और अब नौवें महीने में कितना Weight Gain हुआ है। जनरली तो आप जब भी किसी डॉक्टर को दिखाते हैं तो हर महीने आपका ब्लड प्रेशर, पल्स रेट और वज़न चेक किया जाता है, जिससे कि हमें ये पता चल पाता है कि आपका जो Weight Gain हो रहा है वो प्रॉपर हो रहा है या नहीं हो रहा है और कहीं आपका वेट लॉस तो नहीं हो रहा है। और जब भी महीने के और जो Weight Gain किया जाता है वो ऐसा नहीं है कि भाई एक ही महीने में सारा Weight Gain हो जाता है। जैसे ही प्रेगनेंसी प्लान होती है, प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव होता है, उसके बाद धीरे धीरे वेट बढ़ना शुरू होता है। और जो शुरू के 3 महीने होते हैं उनमें जनरली 1-1.5 किलो वज़न ही बढ़ पाता है, क्योंकि उस टाइम पे लेडी खा नहीं पाती, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही होती, कभी कभी किसी किसी लेडी का वज़न गिर भी जाता है, यानी कि कम भी हो जाता है। तो आप चिंता ना कीजिए, क्योंकि 3 महीने के बाद ही Weight Gain होना शुरू होता है। हर महीने आपको 1.5 किलो के आसपास का Weight Gain होता है, तब जाके आप 3 महीने में कम से कम 5 किलो के आसपास Weight Gain कर पाती हैं। इसलिए अगर जब भी अगर आप वेट अपना चेक करती हैं घर पे, तो आपको हफ्ते के हफ्ते भी आप लोग चेक कर सकते हैं कि प्रॉपर Weight Gain, आपका जो वेट है वो सही दिशा में जा रहा है या नहीं जा रहा है। अगर महीने भर में आपको 2 किलो वज़न गेन करना है तो एक हफ्ते के अंदर आपको 500 ग्राम वज़न गेन करना होगा। इस तरीके से यदि आप कैलकुलेशन लगाती हैं तो डेफिनेटली आप हर हफ्ते वीकली मॉनिटर कर पाएंगी, और जब वीकली मॉनिटर करेंगे तो आप जल्दी पकड़ पाएंगे कि आपका Weight Gain हो रहा है या नहीं हो रहा है, या स्टैटिक है या कहीं कम तो नहीं हो रहा है। और जब आप नौवें महीने तक पहुंच जाती है तो जनरली 11-12 किलो तो वज़न गेन हो चुका होता है, क्योंकि आखिरी टाइम आ गया है और अब तक लगभग बच्चा भी पूरा बन चुका होता है और बच्चा प्रेगनेंसी भी लगभग पूरी होने को आ चुकी होती है। और प्रेगनेंसी जो हमारी 40 वीक की प्रेगनेंसी होती है तो जनरली 38 के आसपास डिलीवरी होती है, और जो नौवां महीना ख़त्म होता है वो 36 वीक्स पे ख़त्म होता है, क्योंकि महीने में और वीक्स के कैलकुलेशन में थोड़ा डिफरेंस होता है। तो हम वो कई बार आपको समझा चुके हैं कि 40 वीक्स की प्रेगनेंसी होती है और आप लोग महीने नौ काउंट करते हैं।
तो जब आप आठवें या नौवें महीने में पहुंच जाते हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि आठ से दस किलो तो आराम से आपने गेन कर ही लिया होगा। यदि आपने इतना गेन नहीं किया है तो फिर आपका प्री प्रेगनेंसी वेट हमें देखना पड़ेगा कि आप ओबेसिटी की कैटेगरी में आते हैं या नॉर्मल आते हैं, यानी कि आपका बीएमआई कितना था उसके अकॉर्डिंगली फिर ये असेसमेंट किया जाता है कि जो Weight Gain हुआ है वो कम तो नहीं हुआ है। क्योंकि यदि आपको Weight Gain नहीं हो रहा तो उसके कई सारे कारण हो सकते हैं कि आपके बच्चे का वज़न नहीं बढ़ रहा या आपके पानी की समस्या, यानी कि बच्चे के चारों तरफ जो पानी है वो कहीं कम तो नहीं है, उसका तो कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं चल रहा है। क्योंकि कई बार बच्चे के चारों तरफ जो पानी कम होता है या नहीं बन पाता तो उसकी वजह से भी वज़न डिक्रीज़ हो जाता है, या बच्चे का ग्रोथ नहीं हो रहा है या बच्चे का वज़न नहीं बढ़ रहा है जिसकी वजह से भी आपका वज़न नहीं बढ़ता है। क्योंकि आपका वज़न इसीलिए मॉनिटर किया जाता है कि बच्चे का वज़न बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है, बच्चे का सेपरेटली अलग से कोई वज़न चेक नहीं किया जा सकता। तो ऐसी स्थिति में आपको एक सोनोग्राफी एडवाइस की जाती है ताकि बच्चे का असेसमेंट किया जाए, बच्चा हेल्दी है या नहीं है और पानी की मात्रा सही है या नहीं है। सोनोग्राफी होने से बच्चे का वेट भी पता चल जाता है, पानी की मात्रा भी पता चल जाती है और बच्चा सही हेल्दी है या नहीं है ये भी पता चल जाता है। तो सोनोग्राफी करने के बाद ही असेसमेंट किया जाता है कि इफ़ एवरीथिंग इज़ राइट तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम लगती है तो डॉक्टर आपको उसके हिसाब से मेडिसिन एडवाइस करते हैं और यदि आपका टाइम पूरा हो गया है तो फिर डिलीवरी भी एडवाइस की जा सकती है। और जब भी आप वज़न को असेस करना चाहती हैं कि आपका वज़न सही तरीके से बढ़ा है या नहीं बढ़ा, तो सबसे पहले आपको अपना प्री प्रेगनेंसी वेट पता होना चाहिए, आपकी हाइट पता होनी चाहिए। वेट और हाइट से बीएमआई निकाला जाता है और फिर बीएमआई के अकॉर्डिंगली आपको ये एडवाइस किया जाता है कि एग्जैक्टली आपको कितना Weight Gain करना चाहिए, जो कि हमने आपको बताया कि ग्यारह से अट्ठारह किलो एक नॉर्मल वज़न का रेंज है जो गेन करना चाहिए। यदि आपने इतना गेन कर लिया तो डेफिनेटली आपने सही गेन किया, और यदि आपने कम गेन किया है तो सोनोग्राफी करके असेसमेंट करवा लीजिए कि बच्चा सही है या नहीं है, और यदि बच्चे में किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आपको डिलीवरी के लिए आगे जाना चाहिए और अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।